हेलो दोस्तो मैं हर्शुता और आप देख रहे हैं ट्विन्स वाइवर्ड थमनेल देखे समझी गया होंगे और बहुत सारे लेडीज के मन में हमेशा से एक कोशन आता है कि क्या प्रिग्नेंसी उन्होंने कंसीव कर ली है या नहीं कर ली है और प्रिग्नेंसी कितने दिनों के बाद से उसकी सिम्टम शुरू हो जाते हैं तो देके symptoms की, अगर मैं बात करो, तो कुछ videos मैंने बनाये हैं, और बहुत सारी ladies, बहुत सारे symptoms करती हैं, कोई ज़रूरी नहीं है कि सबको ये की तरह के symptoms आएंगे, सबको एक ही जैसा चलेगा, सबकी कुछ अलग-अलग symptoms हो सकते हैं, सबकी bodies अलग-अलग होती हैं, तो babies भी अ लेकिन बहुत सारी महिलाएं, ऐसे unusual symptoms face करती हैं, जिसके बारे में ना कोई जानता है, ना कोई सुना है, और ये कही न कहीं उनके hidden symptoms होते हैं, प्रिगनेंसी के, तो आज उसी के बारे में discussion कर लेते हैं, कि वो कौन से ऐसे hidden symptoms है, जो आपको नहीं पता चलते हैं, और कहीं न कह ही, वो आपकी प्रिगनेंसी का कारण बनते हैं, सबसे important बात, प्रिगनेंसी का कारण नहीं बनते हैं, एक symptom है, तो उसकी बात कर रही हूँ, तो सबसे पहले बात, कि जैसे आप लोगों पता है, कि female reproductive system में दो ovaries होती है, alternate month में आपके शरे से एक mature egg release होता है, और उसका fertilization होन हैं, उसमें अगर बच्छा अच्छे से चिपक जाता है, उसके बाद ही आपकी प्रिगनेंसी के processes शुरू हो जाते हैं, तो बहुत सारी लेडीज, implantation bleeding face करती हैं, उनको हलकी सी spotting आती है, maybe brown discharge आ सकता है, maybe pink discharge आ सकता है, तो depending upon, again मैंने बोला कि कुसी को depend करता है, कि उनकी body किस conceive हो जाती है, उसके बाद उनके vaginal से, vaginal area से थोड़ा सा discharge आता है, तो वो discharge कैसा होता है, वो बहुत ही sticky सा discharge होता है, लेकिन बहुत सारे महिना ये बोलेंगी कि नहीं, मेरे साथ तो ये normally होता है, in fact pregnancy के पहले भी ये सारे symptom आते हैं, और ये मेरे साथ normal है, तो इसमें ऐसी क्या खास बात है vaginal discharge में, तो देखी ये जो discharge है, ये sticky तो होगा ही है, लेकिन साथ ही साथ आपको कुछ एठन भी देखे जाएगा, मतलब अगर आपको डिस्चार्ज हो रहा है, और पेट में, या तो left side में, या right side में, या ना भी के नीचे, अगर आपको हलकी हलकी सी एठन होती है, अगर आपको लगता है कि नहीं, कहीं थोड़ा सा cramp जैसा feel हुआ, थोड़ा पेट, थोड़ा सा आपका एठ रहा है, अगर इस तरह के symptom आपके साथ included है, और साथ ही साथ आप महसूस भी करेगा कि frequent urination भी हो रही है, तो ये कहीं न कहीं आपके pregnancy conceive होने के symptom है, मतलब ये पता नहीं चलती है, ये hidden है, लेकिन ये होता है, बहुत सारी ladies के साथ देखा गया है, और ये देखे, discharge होता तो होता क्यों है, आपका जो बेबी है, जो अड़ा है, वो fertilize हो गया, उसके बाद वो नन्हा सा जैगॉट आपके uterus की wall पर चिपकता है, उसके बाद उसकी 9 म उनका बदलाव हो रहा है, उतार चड़ाव हो रहे हैं, और कुछ ऐसे vaginal infections की भी संभावना उसमें रहती है, तो माप्रकृती इस तरह से बनाती है, कि हाँ, इसमें अगर आपको कुछ discharge होते हैं, तो ये discharge आपको external किसी भी infection से बचाने में मदद करती है, जो बच्चा, जो growing जो बच्चा है, उसको support देने के लिए आपको इस तरह के discharges महसूस हो जकते हैं, और कई बार कुछ लेडीज तो ऐसा भी feel करती हैं, कि उनके वजाइना के area में, उनकी जो muscles होते हैं, काफी soft से feel होते हैं, तो ये कहीं न कहीं उनको infection से protection दिया जाता है, माप्रकृती सब कु सोच समझ के करती हैं, कि जो बच्चा गर्ब में आ गया है, उसी किसी तरह की infection नहीं लगे, इसलिए जो blood flow होता है, आपके शरीर में continuously run होता है, सारा जो blood flow है, oxygen है, जो water content है, जो nutrient है, सब कुछ आपके baby बनाने का process शुरू करती है, तो आपके विजाइना के area में बहुत सलता रहता है, तो कुछ ऐसे discharges होना एक normal प्रक्रिया है, एक normal सी बात है, तो अगर इस तरह के discharge अगर आपको महसूस हो सकते हैं, तो ये कहीं न कहीं आपकी pregnancy की symptom हो सकते हैं, अगर good news आती है, तो please मेरे चैनल पे बताना मत बुलेगा, मुझे बहुत जादा खुशी मिलती ह कि आपकी pregnancy conceive हो रही है, और बहुत सारे ladies जो काफी दिनों से कोशिश कर रही हैं, conceive नहीं कर पा रही है, उनको please मेरे चैनल एक अच्छे नियत के साथ जरूर forward कर दिया करिये, जरूर share कर दिया करिये, क्योंकि मेरे चैनल पे एक playlist है, जिसका नाम है journey to parenthood, trying to conceive, तो वहाँ पर बहुत सारे videos मैंने बनाया है, बहुत सारे tips and tricks के उपर बाते की हैं, कि आप कुछ ऐसे tips and tricks के इस्तमाल करके भी baby conceive कर सकते हैं, अपने lifestyle में भी आप परिवर्तन करके baby conceive कर सकते हैं, कब आपको doctor से मिलना चाहिए, कब उनसे कौन सी बाते करनी चाहिए, सब के बारे में complete guidance दी ह प्लीज मेरे चैनल को शेयर करना मत भूलीगा, अगर चैनल शेयर नहीं कर सकते हैं, तो उस playlist को शेयर कर देजे, जो भी आपकी मर्जी हो, जरूर करिएगा, क्योंकि ये बहुत ही important है, उन लोगों के लिए, क्योंकि जो कही न कहीं अगर देखिए, उनको बेबी अगर नही सूसोती है, जिनकी भी pregnancy conceived होती है, मैं दिल से यही दूआ करती हूँ, कि जिनकी pregnancy conceived हो गई है, अच्छे से राजी खुशी नौ मेना निकल जाए, और जिनकी conceive होने वाली है, जल से जल्द हो जाए, मतलब एक महने दू महने के अंदर हो जाए, बस उससे ज़्यादा कुछ नह जाहिए, thank you so much for watching this video, thank you so much